मैं समय संगम नोच पे मौझूद हूँ महंत नरेंदगिरी का जो पार्थिक सरीर है यही पर आएगा आप देख सकते हैं कि पूरी तैयारी कर ली गई है यह तकहत यहाँ पर संगम नोच पर लगा दिया गया है संत महत्माओं का आने का सिलसिला सुरू हो गया है अप से थोड सुरक्षा के चाग जोबन ब्यवस्था कर दी गई है जो सद्धालू संगम पर आ रहे हैं उनको यहाँ आने की कि कोई इजाजत नहीं दी जा रही है जो लोग असनानार्थी हैं वो देख रहे हैं कि वो उधर से ही बैरिकेटिंग के बाहर से जाकर आस्था की डूपकी पार्थिक शरीर पहुंचेगा और निरंजनी अखाड़े का जो परंपरा है उस परंपरा के मताबिक उनको अश्नान कराया जाएगा उनके मुह में गंगा जलो और कुल सी दल डाल कर उसके बाद यहां से फिर लेटे हनुमानमंदीर उनका पार्थिक शरीर जाएगा वहां मैं संगम नोच पे मौजूद हूँ महंत नरेंदगिरी का जो पार्थिक शरीर है यही पर आएगा आप देख सकते हैं कि पूरी तैयारी कर ली गई है यह तकहत यहां पर संगम नोच पर लगा दिया गया है संत महत्माओं का आने का सिलसिला सुरू हो गया है आप से सुरक्षा के चाग जोबन ब्यवस्था कर दी गई है जो सद्धालू संगम पर आ रहे हैं उनको यहां आने की कि कोई इजाजत नहीं दी जा रही है जो लोग असनानार्थी हैं वह देख रहे हैं कि वह उधर से ही बैरिकेटिंग के बाहर से जाकर आस्था की डूपकी लग और निरंजनी अखाड़े का जो परंपरा है उस परंपरा के मताबिक उनको अश्नान कराया जाएगा उनके मुह में गंगा जलो और कुलसी दर डाल कर उसके बाद यहां से फिर लेटे हनुमानमंदिर उनका पार्थिक सरीर जाएगा वहां पर सद्धालू के लिए थोड़ कर देखा मुश्चरा के लाएगा जाएगा जब का ज़का ब्यास पहां से लाएगा बादे है बादे हैं कि उनकोंदे हैं राल कर दो शेखाड़े हैं ।